ये मेरे लिए पॉलिटिकल बात नहीं है, ये और गहरी बात है, जो आपको सहना पड़ता है, मैंने का नहीं, मुझे जमूर कश्मीर के लोग अच्छे नहीं लगते, मैं जमूर कश्मीर के लोगों से महबत करता हूँ. खारगे जी, खारगे जी, वेनु गोपाल जी, सोलांकी जी, तारिक कर्रा जी, गुलाम एहमद मीर जी, विकार रसूल जी, रमन बल्ला जी, तारचन जी, रंधावा जी, कॉंग्रेस के हमारे सब लीडर्स और कार्यकरता, आप सब का यहां बहुत-बहुत स्वागत, नमस्कार. वैसे हम आपको कार्यकरता कहते हैं, मगर आप फैमिली हो, आप परिवार हो, आप कार्यकरता नहीं हो. अलग-अलग स्टेट्स में, अलग-अलग स्टेट्स में चुनाव हो रहे हैं. जैसे ही हमें पता लगा कि चुनाव होने वाले हैं, तो खारगे जी और मिले, और हमने तह किया, दोनों ने तह किया, कि हमें सबसे पहले यहां जमू और कश्मीर आना चाहिए. क्योंकि हम जमू और कश्मीर के लोगों को और हिंदुस्तान के हर स्टेट के लोगों को मेसेज देना चाहते हैं, कि हमारे लिए जमू और कश्मीर के लोगों का रेप्रेजेंटेशन, उनका स्टेट हुड सबसे ज़रूरी चीज़ है. हिंदुस्तान की हिस्ट्री में आजादी के बाद, बहुत सारी बार यूनियन टेरिट्रीज को स्टेट में बदला गया है. मगर एक ही उधारन है, जब स्टेट हुड छीन कर, यूनियन टेरिट्री बनाई गई है. ये पहली बार हुआ है, इससे पहले ये कभी नहीं हुआ था. और हम ये मैसेज देना चाहते हैं, कि जम्मू और कश्मीर के जो लोग हैं, उनका रेप्रेजेंटेशन जरूरी है, हमारे लिए जरूरी है और देश के लिए जरूरी है. इसलिए हम सब मिलकर यहां पहले आए हैं, मैं आपको पर्सनल अपनी बात बताता हूं, मैं लोग तंत्र की रक्षा करता हूं, पूरे देश में करता हूं, रेप्रेजेंटेशन की रक्षा करता हूं, मगर मेरे लिए, जो जमू और कश्मीर के लोगों के दिल में दर्द है, दुख है, डर है, उसको मिटाना मेरा लक्ष है. ये मेरे लिए पॉलिटिकल बात नहीं है, ये और गहरी बात है, जो आपको सहना पड़ता है, जिस डर में आप जीते हो, जो दुख आपको होता है, इसको मैं, खारगे जी, पूरी कॉंग्रेस पार्टी, हमेशा के लिए मिटाना चाहते हैं. कल शाम को अब मैं आपको थोड़ी पर्सनल बात बताता हूँ, ज्यादा लंबा नहीं बोलूँगा, कभी-कभी आप किसे से बात करते हैं, कोई कुछ कह देता है, इरिटेशन हो जाती है, होती है, कभी कोई उल्टी-सीरी बात, गलत बात बोल देता है, इरिटेशन हो जाती है, कभी कोई exact बात नहीं बोलता, तो भी इरिटेशन हो जाती है, होती नहीं होती है, तो कल रात मैं खारगे जी के साथ डिनर खाने गए, वहाँ पे उन्होंने पूरी मतलब वाजबान खिला दी, अब खारगे जी की मुश्किल है, वो उनको केरला गए थे, उनका वहाँ पे ट्रीटमेंट हुआ, अब खारगे जी नौन वेजिटेरियन है, मगर डॉक्टर ने उनको कह रखा है कि भाईया आपको 15 दिन वेजिटेरियन काना काना है, तो कल वाजबान का मज़ा नहीं ले पाए, वाजबान के बाद मैंने सोचा, मैं जाके आइस्क्रीम खा लूँ, तो मैं आइस्क्रीम पालर में गया, वहाँ पे हम बैठे थे, वहाँ पे बाची चल रही थी, तो वहाँ पे जो आइस्क्रीम खा रहे थे, उन्होंने मुझे बोला, कि आपको जमू और कश्मीर के लोग अच्छे लगते हैं, मुझे में अंदर एकदम इरिटेशन आई, मैंने का नई, मुझे जमू कश्मीर के लोग अच्छे नहीं लगते, मैं जमूर कश्मीर के लोगों से महबत करता हूँ, ये अलग चीज है, तो मेरा आपके साथ दूसरा रिष्टा है, इस बात को मैं मतलब हर बार यहां आता हूँ, ये मुझे और गहराई से समझ आती है, ये बहुत पुराना रिष्टा है, खून का रिष्टा है, तो ये मैसेज में आपको देना चाहता था, दो तीन और चीज़े कहूँगा, अगर कॉंफिडेंस से निडर्टा के साथ किसी ने जम्मू कश्मीर में काम किया है, तो वो कॉंग्रिस का कारे करता है, मैं जानता हूँ, आप लोगों को क्या सेहना पड़ता है, मगर आप कॉंग्रेस पार्टी का जंडा, कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा के लिए, आप रोज लड़ते हो और जान देने के लिए आप त्यार रहते हो, तो मैंने कर्रा साथ को कहा है, खार्गे जी ने भी कहा है, कि गटबंदन होगा, मगर कॉंग्रेस पार्टी के कार्यकरता की इज़्जत, रिस्पेक्ट मेंटेन करके होगा, स्थी जी बात है, पियार से होगा, दोस्ती से होगा, मगर हमारा जो कार्यकरता है, उसकी रिस्पेक्ट के साथ होगा, हमारे जो लीडर्ज हैं, उनकी रिस्पेक्ट के साथ होगा, क्योंकि आपने अपनी पूरी जिंदगी, कॉंग्रेस पार्टी की विचार धारा की रक्षा करने में, कॉंग्रेस पार्टी की थिंकिंग को आगे बढ़ाने में दी है, और मैं जानता हूँ आपने कितना जोर, कितना कश्ट उठाया है, कितना वजन आपने अपने कंधों पर उठाया है देश की हालत आप जानते हो, पूरे देश में बेरोजगारी है, जमू कश्मीर में बेरोजगारी है जो opportunities यहां के युवाओं को मिलनी चाहिए, बाकी स्टेज के युवाओं को मिलनी चाहिए, वो नहीं मिल रही है मगर एक बात बदल गई है, और यह आपने टीवी पे देखा होगा चुनाओं में नरेंद्र मोधी जी की confidence को इंडिया गटबंदन ने खतम कर दिया आपने देखा होगा, आपने देखा होगा जो पहले नरेंद्र मोधी जी चाहती फहला के आते थे यहाद है आपको यूँ आते थे, अभी यूँ आते हैं और हराया किसने, नहीं, राहूल गांधी नहीं, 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 राहूल गांधी नहीं, कॉंग्रेस पार्टी की विचारधारा ने, इंडिया गटबंधन की विचारधारा ने, मोहबत ने, एकता ने, रिस्पेक्ट ने हमने हिंसा से कुछ नहीं किया, गलत शब प्रयोग नहीं किये, मगर नरेंद्र मोदी को साफ बता दिया कि आप, जो अपने आपको सोचते हो, वो नहीं हो, उनकी confidence को, मैं आपको state से खुल के बता रहा हूँ, उनकी self confidence को, उनकी psychology को हमने तोड़ दिया है यह आपको मैं message देना चाहता था, आप Congress Party के कारे करता हो, बबर शेर हो, और आप सिर्फ कारे करता नहीं हो, यह पूरा का पूरा एक परिवार है झाल